अगर हमें स्मॉल डिस्टेंस मतलब किसी बेटम का साइज मेजर करना है तिक उसका साइज मेजर करना है या फिर किसी मोलिक्यूल का डायमेटर मेजर करना है अगर हमें मेजर करनी है तो इनको मेजर करने की जिस मैठल का नाम तक आवोगेडरो हाइपोदेस्ट याद होगा जिसने क्लास नहीं ली कोई बाद नहीं आज का जो आठका अर्टिकल है यह भी तभी समझ मेहागा जिब आप रेगुलर क्लास मतलब कंटीनियूसली अगर इस इस लिए वीडियो को देखोंगे तो ही यह वाद आर्टिकल आपको क्लिरली समझ में आए तो जो बी है आज के अटिकल में हम एक मैठड पढ़ने वाले हैं जिस मैठड की हैल्प से आप लोग क्या कैलकुलेट करोंगे बैटा स्मोल डिस्टेंस गैप अब किसकी स्मोल डि इसमें आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेंगा इस अपको ये समझ वे आएगा कि कैसे फेजिक्स केमेस्ट्री जो है वापस में इंटरले लियेट करती है कैसे हमें फेजिक्स में क्या है क्या है कि हमें किसे मेजर में स्मॉल डिस्टेंस तो उसके लिए हमने एक ऐसी ले लिए इसका नाव है ऑलिक एसी ओलिक एसी ओलिक एसी इसका हम लोग क्या निकालेंगे मैटा इसका हम लोग साइज निकालेंगे लेकिका बारेंगे हम पहले होता है उसके बारे में बात करेंगे हम पहले उसके बार मेंठ को को अदिस कि लिए हृद्मेज को यह उन्धेमे अब इसके नहीं मेंट लिए के लिए इसके बाद चलने वाला इसीर चेब्टर चलने को बहुत इंपौर्टेंट चेप्टर है और वो च्प्टर भी आपका कि यह एक ऐसा सबस्तांस है जिसका बहुत जादा है बना किससे होता है कारवन से हर जो है वह कारवन से ही बने ऑल्मोस्ट तो जो इसका इसके पास बहुत सारे कारवन और एक सी डबल ओ और गुरूप कार्वोगसिली इसको बोलते हैं इस ताइप की कुछ तक्षा नहीं समझने हैं इसका बहुत जादा है जादा है लाज मोलीकुलर मांस इसके कुछ प्रॉपर्टी में आपको यह मैथड में आपको इसका बहुत जादा है दूसरा इसका जो लिक्विड है कैसा होता है जैसे हमारा साबूर होता है वैसे इसकी शक्षिर होती है इसकी प्रॉपर्टी और खास ही है कि यह पानी में नहीं होता वाटर में इसको पानी में डाल दोगे तो पानी में घुलता नहीं है यह सारी प्रॉपर्टी जो माप इसको बतारू हम में अच्छे यह शारी प्रॉपर्टी आपको इस मैथड को समझने में हैल्प करेगी ठीक है हर एक बात को कही नहीं लोजिक बात करें तो अगर हम किसी ओलिक एसी को किसमें ठाल देते हैं बढ़ा वाटर में अगर डाल देते हैं तो वाटर की डेंसेटी जादा होगी किस से देंसेटी ओफ वाटर मतलब अगर आप पानी में डाल देते हो तो पानी तो नीचे रहेगा और पानी की डेंसेटी क्या है जादा तो तीन बात रादी मैं आपको एक तो यह इसका लाज्ज मॉनिक्टिलर मास है दूसरा इस भी लुएर से डाइबता होता है तीसरा वाटर में इसलिवल है चोंफा इसकी डेंसेटी इसके यह एलकोहॉल में सोलीबल फोलमें कैने मिल्च कर सकते हो तो मिक्स किसमें कर सकते हैं और किसी चीज में आपको समझाओंगा कि कैसे आप किसी ऑईलिक एसीड की डायमेटर या फिर उएलिक एसीड का साइज मेजर कर सकते हो इस मैठड़ से जो मापको बताने हैं आप वो अगया है सबसे पहले हमें प्रपेर करते हैं पांच चार प्रोपरटी में आपको बता चुब मेरे को लगता है यह आपको समझें करने की चुरुत है और आप सब्सक्राइब स्वाइं साफ सुनुशन क्यार करते हैं कि सबसे पेरा है ना हमी का है इस इस तो शॉलुशन का सबस्क्राइब और एल्कोहल का एक सॉलूशन त्यार करना है तो सॉलूशन त्यार करने के तरीका क्या है हम लोग इसका त्यार करेंगे उसकी मतलब इसका मतलब यह हुआ कि 400 मिली लीटर में 400 ml के अंदर 400 ml एल्कोहल के अंदर हमारे पास एक ml क्या होना चीए ओलिक एसीड होना चीए तो हमें करने के वाद आगे जो स्टेप्स हैं उन स्टेप्स को मधीर समझती तो पहले हम की बात करें हैं कि हमें 400 ml पहले का चीए अब अब 400 ml ऑप ज्यादा मॉंट थी जादा मॉंट यूंट उसका मॉट कम करने एक तरीक है एक मैथ्टड है जिसके हम कम अमॉंट ऑफ एल्कोहल का यूज करके भी था हम बना लेंगे वन आपन को और का मतलग ये एक ग्राम हमारे पास क्या है और चार सो एक ग्राम एक मिली लेटर हमारे पास और चार सो मिली लेटर हमारे पास क्या है अलकोहल अब इस कंसेंट्रेशन को बनाने के लिए क्योंकि हमारे पास मैं इतना एक करने के लिए चार सो मिली लिटर का एक सब्सक्राइब करने के लिए और एक क्रास के अंदर और चालिस बच्चे हैं हर बच्चा चार सब्सक्राइब यूज़ करेगा तो अब्रसी बात है बहुत ज्यादा एलकोल की वेस्टिज होगी तो इस बीचीज को वेस्टिज ना करके अम इसको ट्रिक बढ़ाते है कैसे आप कम अमाउंट ऑफ एलकोल से की सोलिस्टिस में आ सकके हैं आपको एक एमेल के एक एमेल का लिए नहीं है ए इसके ट्वेंटी एट्वेंट पार्ट में इसके ट्वेंटीएट पार्ट में वन पार्ट हमारे पास एलकोल है अब एक बीकर लिया हमने पहले पहले ऑनीश एमेल अलकोल लेते हैं वापस कितना एलकोल लेते हैं वापस लेते हैं वाटा नाइनटीएट लिया है उसमें से एक एमल और आपने एक बीकर में इसके बाले लिया डालने के बाद आपने एक एमल डालने के बाद आपने उसके अंतर नब यह कम मैं इसमें से एक लुक्रेशन वर लो अब गश्का है इस वन बाइट्वेंटी का इस वन फैट्वेंटी वाले का इक लो ले दिया उसको किसमें डाल जाए है कितना हो गया कितना हो गया जिसमें हम लोगों ने कितना यूज कर यूज किया और एक एमल और यूज करके हम लोगों ने कितनी बना ली वहाला पॉल्ट तो हमने क्या अपके पहले हम लोगों ने एक ऐलिक एसिड गाल को हल में बनाया और इसिट गर एक एक एमल के अंदर चार सो एमल के अंदर एक हमारा क्या होना चीए अब आपको बता देता हूं में यह सोलुशन क्यों बनाएं कि जो अइलगोल में डाने का रीजदन यह है कि जब अइलगोल में ऑइलगोल क्या होता दूर्न टेंप्रेचर पर लास्ट में हमारे पास शिर्प क्या बचे का ऐलगों और बहुत क्रम अमाउंट में पचीज़ का मतलब की ऑईलिक एसे एलकोवल में क्यों डाला ऑईलिक एसे की समझ में अब आपको करना के आपको करना मतलब क्या ग्या कर आउंट साफीन एक बचेमेक गर्ष कंटेंवस कंटेंगवाट आशक कि 이क निंदला है कि गॡिकांडा लिफ यह संप खेंड का mixed τις खेंड़ में कि अईड़ निगें इसंतल유 अंने इसंटिन sum करेशा है कि यह था तक वाटर फेल आता है अब हम क्या करेंगी इस कंटेनर से इस कंटेनर में वो जो सुलुशन मैंने बनाया है वान अपॉन तो पानी से उपर रहेगा दूसरा वाटर में भी नहीं है तो पानी के ऊपर रहेगा जैसे आप इसको गेरोगे ऊपर आपने याद डाला ड्रोब बाइट रोग इसलिए नहीं एक नंट रहे हैं यहां पर सो रिशन जाने के बाद वह जदा फैल नहीं है ना आपने ड्रोब इसको डाला वन बाइफ और सो लिशन को जैसी अब डालोग होगा वालोगी आपके वाटर का सब्सक्राइश है अगर आप उपर से देखोंगे बाटर सब्सक्राइश होगा जैसे इस पर ड्रोब आप डालोगे और क्या इस ओएलिक एचिर की जो लेयर है अब सरकल बनाएगी कि अगे यह कि अगलिक टास पेरेंट बेद्ट अब ट्रांसपेरेंट वाटर बहुत रांस परेंट निदे तो या सब्सक्राइब पाउडर डालने के बाद वाइड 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 बाउडर को अलग करता है तो बीच में चले जाएंगे बीच में पानी का सर्कल बन जाएगा ओले वो सब्सक्राइड फीचाट की लिए जब पानी के अदर आप उसको डालोगी एलकोल जो है वो इवाकॉरेट हो जाएगे सिर्फ आपके पाश्चेगा सिर्फ आपके पांस बचेगा और वह भी किस में मतलब आप यू वह तो एक बहुत पतली थिन लेयर और बन जाएगी पानी के सर्फीज के ओपर एक पतली थीन सी लेयर बन जाएगी ऐसे बहुत अब को पता होगी है ना अच्छा जब आप इसको पानी में डालोगी आप पानी में डालने के बाद एल्कोहल इवैपरेट हो जाएगा इल्कोहल इवापरेट हो जाएगा तो हम क्या कर रहे हैं हमने पर पेर किया एक सॉलुशन जिसकी कंसेंट्रेशन कितनी है 1 by 400 और अब हमने उसकी एंडरोम कितने रोब बेटा एंड्रोम पोप एक सोलुशन कि आदेका है एक हमार्य करें पास कि उसका वोल्यूम है एक द्रॉट और गलेगे तो एद्ट्रोब का वोल्यूम अगर का वोल्यूम कैसे निकालेंगी किसी भी एक ड्रॉप का वोल्यूम हम ने पता है किस कौन से से निकाला है एक ड्रॉप में कितना ओली के सिरे वन आपन तो एंड्रोप में कितना ओलिव एसी वोली के इसे इंदर वो औली एंड्रोप एक ड्रॉप में तर्वान पर फॉरंडर्ड है उसकी मालने दें शेप की जो विड्थ है वह बहुत स्मॉल है कि इस इसे स्टर्कुलर शेप की डिस्क बना लेगा यह ओलिक इसकी वाटन के सब्सक्राइब तो आप ध्यान से देखो आपने ऑपर से डाला उसने जाके नीचे पानी के सब्सक्राइब बना ली अब इस डिस्क का वोल्यूम और यह था एक ऐसे जो आपने एंट यह डिक अगवालिक डाला इस तो ने का वोल्यूम क्या होका सेंगों डेंट कि इसका वोल्यूम और यह डिस्क फोंं आपने ऊपर से बेटा एलकोहोल डाला जो पानी पर जागे एक डिसक बना रहा है जितने आपने डाले उसमें जितना अपने वाईल इसका बॉल्यूम् ऑफ द इस इस तुब तो नहीं की भाइल बराबर हो इसका एरिया मल्टिपलाइब है उसकी हाइट इसका एरिया है वह एरिया और इसकी विड्स की जो हाइट एच उसको गोल दिया में एच उसका वोल्यू करें का नहीं विड़ा एरिया मुटिप्लाइब है हाई हाई एक ना मुलकर बहुत थिकनेस गोल देते हैं जो ऑलिक एसीड की लेयर बनी है पानी के सर्फेस पर उसकी थिकनेस है एक द्रॉप का वोल्यूम प्रॉल्यूम पर चाहिए परफेस ओठाट कि इसको पानी में डालेंगे पानी में डालने के बाद जो लेयर का सरकल बनेगा उस सर्कल का डायमेटर हम अपने किसी भी सकेल से उस डायमेटर की अप्रॉक्सीमेटली वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे तो लगा दो लगा दो लगा दो तो पानी में नहीं बनाए तूसरा इतना कम सॉलिशन क्यों बनाए उपानी के सर्कल बनाता आपना पानी के सर्कल बना लगा था तो पानी का सर्फेज जो होटा बढ़ जाता तो दो जो एक सिंगल ना बन बनता इसको इतना कम सोलुशन इसलिए बढाया है ताकि इसकी पानी के सर्फेस पर एक सिंगल लेयर बन जाए और उसका डायमेटर भी पानी के सरकल क्या जो कंटेनर के डायमेटर है उसके डायमेटर से छोड़ा रहे इसलिए अमने इसका कंसेंट्रेशन बहुत कम रखी जब इसको आप पानी डालोगे पानी में जालोगे पानी में इसको डालोगे तो कैसी रहें ऑनोलियर बनाने के बाद ही इसने इस सिंगल लेयर डायमेटर मिल रहा है यह को आपको मिल यह उसका और दूसरा उसमें हमने डाले एक ड्रोब के अंदर कितना आपके पास तो एन्ड रोप में कितना पानी के नीचे बनी पानी के उपर पानी में नहीं है इसकी पानी से उपर रहा है पानी के अंदर क्या वालियूम के बरापने के लिए हमारे पास एक लंबी सी टेस्ट यूब में उसको मेजर करके जो भी हमारे पास हम जितने डालते हैं उतने डालने के बाद वहां पर उस पर कैलीबरेशन हो रहा होता है कि हमारे कि इतना वोल्यूम जो है पानी का वो निच्छे लिए उससे हम आईडिया लगा सकते हैं कि एक ड्रॉप इतना हो ठीक है मालोग अभी उसका जो मार्क था उसके पर हंडर्ड प अब एक ड्रॉप का वोल्यूम निकाल सकते हैं कि एक सिंगल का वोल्यूम निकाल सकते हैं और वहां पर आपकी अब इस मैठर को अब इस मैठर में आपको किसी भी बच्चे कोई डाउट है तो अब बसे बनने वाले पूछ सकता है तो यहां से आपका इस चैप्टर भी खतम होता एक पूल रहे गया वह इस को डाउट हो इसमने पर समझेंजना है को को सकता है को अब कि उसके सास्थ हमारा अगर माल लग को कुछ डाउट नहीं तो यह वाला चैप्टर हमारा कम्प्लीट होता है अगला जो इसका थर्ड पोर्शन है इसका नाम है डाइमेंशन फॉर्मला एन डाइमेंशन एनलजिस अगला कि पुछ लटाउट अजब किसी को अगे नहीं चलेंगे मैं पूचूंग अगल एक अगल को अगल को अगल को अगल को लिक्विड से गैस पर करने एक टेंपरेशन ची रूम अब बोलत तक पर बॉइलिंग पॉइंट बहुत कम होता है तो वह रूम टेंपरेशर पर अपने आप इवैपूरेट हुजाता है रूम टेंपरेशर पर इवैपूरेट हुजाता है क्योंकि इसका बॉइलिंग पॉइंट बहुत कम होता है ठीक है तो यहां पर भी प्रॉस्ट्राइब करके डाला दीरे दीरे क्या होगा यह एलकोहल कर जाएगा पिटा इवैपूरेट कर जाएगा रूम टेंपरेशर पर पर इवैपूरेट कर जाता है कि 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 सब्या एलकोहल का जुरूब पॉइलिंग पॉइंट है वो सैवेंटीएट शैवेंटी सिक्स नहीं होता कुछ को कम भी होता है और पानी वाटर की बात कर लेते हैं पानी का बॉइलिंग पॉइंट कितना है वाटर अ पर पानी अपने रूम टेंपरेशर पर भी तो इवैपूरेशन प्रॉसर से कम भी उसके वॉइलिंग पॉइंट से कम पर भी हो जाती है इवैपूरेशन प्रॉसर से पानी है तब वह एपूरेट करता है यह पूरेट होने के बाद पानी बादलों में आथा अभी तो पारिश बनती अब रखान्ड़ डिग्री टेंपरेशन होगा इवैपॉरेशन केंडी सट एड़ इन टेंप्रेशर और यू कैन से रूम प्र क्लास ओवर आ जा सकती हूं कोई डाउटर पूछ लो मनीश कुमार सबको बोलना है क्लास लेने के लिए ठीक है क्लास बोली क्लास बोली पानी में डालेंगे न तो एक ड्रोप का जो एक ड्रोप के अंदर जितना ऑईली कैसी डाएगा न वह वन एमल से बहुत ज़्यदा होगा अभी हमारे पास चार सो एमल के अंदर चार सो एमल के अंदर मेरे पास एक एमल क्या है और अगर आप डाल दोगे तो उसकी बहुत कम अमांट मुझे कर रही है और बहुत कम अमांट अगर आपने एक ड्रोप डाल दिया ना तो वह ड्रोप आपके पानी के चार तरफ जो है पानी का जितना भी कंटेनर का डायमेटर है ना उससे ज़्यादा में फैल जाएगा औ और सिंगल ना बना कि मल्टी ये बना देगा और मल्टी ले बना दी तो पिर हम एक डायमेटर नहीं निकाल पाएगे हम बहुत बहुत कम अमांट यूज कर पाएग कि बच्चे को रखते हैं पानी को फिर दूसरे पानी में जो फिर उसी को फिर उसी में चाहिए क्या अगर डाले ना उसकी अमाउंट बहुत ज्यादा हो और अगर अमाउंट ज्यादा है तो फिर बना नहीं पाएगा मुल्टिपल सिंगल है मुल्टिपल लेर बनाएगा अगरे आप अधर यहां आप फैक्टी एसिडी यूज कर सकते हो आप कोई भी जैसे और अलीव वोल एल अलीव यूज कर शक्याव यहां ओली एक एक इसलिए जनल्र ली बहुत जगा हमारी chemistry इसमें होता है इसले ऑई लीक अचिट का डायमेटर आगे कि और कुई डाउट कि इसा निकालने के लिए तो आवोगेडरो मैठेड ही आवोगेडरो मैठेड से निकाल देंगे अगर इसके वाले में डिटेल में पूरे डिटेल के अंदर मिल जाएगा वाकिक जो मैंने बता इतनी बात थी वहां आपको बता ही दिये सब समझ में आई जाएगा आपको पर वहां डिटेल में मिल जाएगा ठीक है कि ओके कि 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 कर दो कि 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 कि